आदिन्न दाना बिरमनी सिखा पदंसमाधियामी आप जी मैं मैं जैभी नमगो बता है सभी साथियों को जी मैं योगी ता वेंचीन जैसे दो बाते बताई उनी पर मैं आगे कांटीनिव करना चाहूंगी फैले तो कि एक तो उनों ने फूलन देवी जी के पूरा उनका जीबन पूरा जीबनी उन्होंने बताई तो इसमें मेरा भी मैं अपने सब्द इस तरह से एड करना चाहूंगी कि हम खास्तवर से आज जैसे कि महिला विशेस है तो हम महिला के लिए मैं बात करना चाहूंगी अगर आपके साथ गलत हो रहा है आपके साथ अत्याचार हो रहा है तो आप किसी दूसरे को आप पर तरस आएगा या आपके दुख और पीड़ा को देख कर के कोई और आएगा की स्थिती सुधारने के लिए आप अधिकार और हक दिलाने के लिए तो इसके लिए भी हम जैसे की पुलंदी वी जी का था कि उर्वनने अपने लिए खुद लड़ाई लड़ेई खुद अपने आपको आपको बहादूर बनाया तो इससे हमें यही प्रेड्ना लेनी चाहिए कि आपको खुद अपने लिए प्रियास करने होगे कोई भगवान नहीं आएंगे और किसी को कोई तरस नहीं आएगा कि वो कोई और आतर के आपकी मदद करें तो यह तो हमें यह बात सीख भी चाहिए और हमेशा अपने जहन में रखना चाहिए कि आपकी तो उसका याद करने का एक मुख्व दिन है तो उसको याद इसलिए किया जाता है कभी-कभी हमारे साथी लोग बोलते कि हम कब तक अपने महापुर्सों की द्वारा किये गए कारे को हम याद करते रहेंगी या गिनवाते रहेंगी हम क्या कर रहें हम में अपने कारे को गि किये थे जब कि तब इस्तिती में भी संसादन नहीं थे उन्होंने कैसे किये होंगे हमें उनकी मांसिक तक पर भी विचार करना पड़ेगा जब उन्होंने इतने कम से कम संसादनों में, कम से कम सिच्छित लोगों के साथ मिलकर कि इतने बड़े-बड़े काम किये थी, हम जोतिवारा फिले के संगर्सों को देखते हैं, माता सावित्री वाई फिले के संगर्सों को देखते हैं, बाबा साब के कारे को देखते हैं, कांसी राम साहब के कारे क लेकिर फिर भी हम उनकी कारों की यक परसेट भी कौपी नहीं कर पा रहेありがとうございました तो इस बात की भी हमें समिख्षा करनी चाहिए और दूसरी बात कि जैसे कि चावदार महार चल तलाब का जो आंदोलन था कि उसका सब को पता है है तियाज कि ऐसी इस्तिती थी अचुतों की कि उस तलाब से जानवर तक पानी पी सकते थे लेकिन अचुतों को पानी पीने का अधिकार नहीं था भले ही वो प्यास से क्यों ना मर जाए तो यह हुआ कि आज भी लोगों को लग रहा है नहीं आज इस्तिती सुधर गई है लेकिन ऐसा नहीं अभी जैसे दो दिर पहले का केस सब को याद होगा कि जीते इंद्र मेंगवाल की क्या गलती थी उसने ऐसा क्या गलत काम कर दिया था कि उसको अपनी जान से हाथ दोना पड़ा तो आज भी वैसी ही इस्तिती आपने आसपास दिख रही है बस यह अलग बात है कि हम उतना बिचलित नहीं होते हैं या हम उतना रियक्ट नहीं करते इस तरह की इस्तिती आज भी देखने को बिल रही है दूसरी बात कभी भी हमने जो बुराईयां थी जो सवर्डबर्ग की जो मानसिक्ता थी उस पर हमने इतना रियक्ट नहीं किया यह कहिए कि हमने कभी भी उस बुराई को खतम करने के लिए अपने खुद के प्रयास नही है कि वो बीमारी जो थी हमारे समाज में व्यापत वो आज भी जस्तितस बनी हुई है और बीमारी को जब करने की आज भी हम उसी खतार में लगे हुए है तो यही मैं इसी दो इसी सब्दों के साथ मैं यह कहना चाहरी थी कि यह इतियासिक देन बैने याद दिलाया पुलंदेवी जी का संगर से याद दिलाया और वी दपेपल समढ़ संग के बारे में यही बोलना चाहूंगी कि हम लगबग नौ-दस महीने से यहाँ पर लगातर हम लोग मिल रहे हैं जोड रहे हैं लोगं को जोड रहे हैं तो इस प्रियास को और आगे बढ़ाने के लिए इसमें और गति लाने के लिए हमें सब को और अपना एपर्स और डालने पड़ेगे क्योंकि आखिरकार हमारे पास यह काकिरी उम्मीद बचिए कि अगर हम जल्दी से जल्दी जितनी जल्दी हम संग की सरण में आ जाएंगे तो साइध हम अपने अस्तित्व को बचा सके अधरवाईस तो हमें और चिंता हैं, डिसकस कर रहे हैं, तो उससे भी हमारा काफी मनोबल बढ़ रहा है, हमें एक कुबीद की एक किरण देख रही है, कि साइध हम कुछ कर जाएंगे, अगर हम जल्दी से जल्दी खटते हो जाते हैं, तो कुछ ना कुछ हम बहतर करके जाएंगे, अपनी आले वा